हेलो फ्रेंड्स नमस्ते अस्सलाम अलेकुम सस्रीयकाल जो भी आपका पसान्द है कबूल कीजिए और चलते हैं आज की इंटरेस्टिंग रेक्शन वीडियो की तरफ अज की जर्णी बहुत ही स्पेशल होने वाली है क्योंकि आज हम लोग एक इंटरेस्टिंग जर्नी करने वाले हैं जिस ट्रेन का नाम है मैत्री एक्सपेस जो की भारत और बांगलादेश के वीच में चलती है ट्रेन नमबर 13108 मैत्री एक्सपेस जो की वीक में पास दिन चल कर और मैं इस्ट्रेन की टाइमिंग की बात कर दो यह जो ट्रेन है न सुभस cooperation साथ बचके 10 मिट पर कॉलकता रेल्वे श्टिशन से निकलती है जिसे हम लुग चित्पूर रेलवे स्टेशन और आपको इविनिंग में चार बच के दस मिंट पे धाका रेलबे स्टेशन पहुंचाती है, सोथ हम लोग इस ट्रेंज से लगबग 393 किलोमेटर की दूरी तै करने वाल है, लगबग 9 घंटे में सिर्फ 2 हर्ट के साथ, वैसे मैत्री एक्सप्रेस में दो तरकी कोच है, एक है 1st AC का कोच और दूसरा है CC मतलब AC चेयर का कोच, तो हम लोग जो है AC चेयर कार कोच में जर्णी करने वाल है, कोच है B2 सीट है 10 नमबर विंडो साइड, हम लोग इधर क्या होता है इंडिया में, AC चेयर कार कोच को C1, C2 से इंडिकेट किया जाता है, लेकिन यहां जो है, बांगलादिस के ट्रेन में B1, B2 योग या AC चेयर कार कोच और 1st AC का है A1, A2, वैसे मैंत्रिय एक्सप्रेश जो है, वो कलकाता मतलब चितपूर रेलवे स्टिशन के पैठ़ान नमर 1 से निकलती है, और लोकोमोटीव है, हावडा का WDN3, डी लोकोमोटीव के साथ मैत्रिय एक्सप्रेश निकलती है, और यहां पर आप देखेंगेट लगा हुगा है, कुछ दिरवाद यह गेट को भी खुलेगा, वहां भी यह सब के जवान है अपने, तो भाई फिलाल अभी हम लोग आचुके अपने कोच में, लिकर क्या है कि यहां पर भाई साथ लगेज रखने के लिए स्पेस नहीं, पूरा पैक है, दोनों साइड, आपको दिखाता हूँ, वैसे यह है मेरा सीट, दस नमर विंडो साइड, यह सीट है, और ऊपर देखें नहीं है, पूरा पैक, काफी राश्या ट्रेन, बिल्कुल ओन टाइम निकल चुकी है, कौलकता रेलवे सेशन, इसे हम लोग चितपूर रेलवे स्टेशन भी कहते हैं, और देखें, ट्रेन में आपको जब इंडिया से ट्रेन ही कलती है, मैं दो कौलकता से तो पानी का पूरी तरह पैक है, बाई साब, एक यी सीट खाली नहीं था, बीथरी का सीट कुछ खाली था, तो हम अभी आ गया है, बीथरी कोच में सोचे, यहां से कॉंटेंट बनाना साइट असान होगा, बहुत ना जारा दिखा सकते हैं, वैसे मेरा सीट था विंडो साइट, लेकिन यहां लेडिस बैठी हुए थी तो हमने उने उठाया भी नहीं, बहुत कोई बात नहीं, और मेरा सीट था नहीं विंडो साइट, वो विंडो साइट उदर का थोड़ा गंदा था तो बाहर करना जा रहा है, कुछ दिखता नहीं, इस पदर से हम लोग आ गया है, और यहां स रखाया में जाएगी, यह चीकन बर्गर यह कहा है, चीकन बर्गर चाइट रुपया, यह बेज बर्गर 50 और यह चीकन सेंट्विच शाट रुपया, तो यह बेज सेंट्विच नहीं आपके पास, अचाँ, चाइए, बाई अभी फिलाल हम लोग ने ले लिया है, यह ब्ल 10 रुपया, ठीक है, वैसे आपको कॉफी भी मिल जागा, वो आपको पढ़ेगा 15 रुपया का, चलिए ट्राइ करते हैं, देखते हैं, देखते हैं, ब्लैक्टी कैसा है, खीकमत पे जो सवस्ते हैं, अब जाइके और मयार में कैसे है, और फरस्टाइम आम किस ट्रेन में ब्लैक्टी ट्राइ कर रहा है, देखते हैं कैसा है फिर्स टाइम एक्सपिरियंस है ठीक ठाक है ओक है नहीं ज्यादा मीठा लग रहा है नहीं घड़ता है सही है यह आपको पढ़ेगा 10 का अगर कोफी लीजेगा वह आपको पढ़ेगा 15 का चले पर तस में बुरा क्या है एसे ब्रेक फास्ट में क्या यह बिल्कूल हम लोग का जो सताबदी एक्सप्रेंस तीजेस एक्सप्रेंस के सी चेर कार पोच होता है सेम वैसा ही है ठीवाइट टू का सिटिंग है और इधर परदा लगा हुआ है और उपर लगेज वेगरा दिया गया है और जैसे होता है बोतल होल्डर यहां पर आप नीचे यह उपरेष्ट है और इधर यह आर्परेष्ट है तो भाई लगवग 114 किरोमेटर की दूरी तरह करने के बाद अब हम लोग पहुंच चुके हैं इस ट्रेन का पहला हॉल्ड गेजे रेल बेस्टेशन और यहां पर इस ट्रेन का पांच मेंट का हॉल्ड है अब हम इस ट्रेन के जो भी जबादों में वह आएंगे वैसे कलकत्ता से गेदे रेल बेस्टेशन तक हर कूच की गेट पे आपको यह सब की जबाद देखें को भी जाएंगे गेट बगर आप खोल नहीं सकते हैं तो भाई 9 बच के 30 मेर पे अपनी ट्रेन गेदे रेल बेस्टेश जियों का नेटवर्ग है भी फिला अब देखें बॉडर क्रॉस करते हैं नेटवर्ग कभी कुछ ही देरे में चला जाएगा तो भाई फाइनली हम लोगों ने बॉडर क्रॉस कर लिया है यह रहा पांगलादिस बॉडर बगयर किसी चेकिंग के यह फिर पहले ही हो जाती हो यह यह वैस्ट बंगाल से इस बंगाल में चले घए है तो सारा बंगाल रिजर हैनी है यहाँ फर्स्ट ताम है तो सबस्क्राब करते हैं बैल आइकन प्रेस करते और हाह इस वीडियो को भी लाइक करतें धन्यवाद लाइट अभाई अभी तक नेट वर्क तो है वाई जी तुभाई यह है दर्षना रेलवे स्टेशन और यहां पर इस ट्रेन का 20 नियट का ओल्ड है क्योंकि यहां पर लोको मोटीफ को किया जाएगा चेंज और यहां से बांगलादेश का लोको मोटीफ लएगा और जो भी स्टाप आप जो देख रहे हैं वाइड ड्रेस में पानी चेमिकम प्रस रीलवे की टर्मिलज बांगलादेश रेल्वे की स्टाप जिन दो भी मोटीफ लेगा जो मूटीफ का रहा है में चूर्छ हों बांगलादेश को अछुर ही शोर्थ करेंगे से बीकिवी है वैस फेम्पली है? उन्ग पूना से बाइश्या है आफ जारहा है वह पह जो एक्साइटमै जो है न थोड़ा जादा आई है तो बूने से जा रहे हैं बज़र अगये हैं रेल्वे के स्टाफ बांगलादेस रेल्वे के क्या ना मुद आता आपका तो अभी ये क्या लंच है कितने का है ये बॉक्स 170 ओके वो चिकेन क्या क्या है इसमें मुडगी भात और चिकेन बिडियानी ओके तो मुझे बिडियानी चिकेन बिडियानी वन बॉक्स अब दे दो मुझे तका तो अभी इंडियान रुपेई से लीचे है चिकेन बिडियानी और मुडगा भात यह आपको यहां पर मिल जाएगा और दादा इसका बिल मिलेगा क्या तो इसका बिल आप दे दीजेगा मुझे पैसा मैं दे दू अभी दे दू बिल लेका है तब दे तो भाई यह रह तो बड़े रंगतार है मगला देश के तो भाई यह रहा अपना चिकेन बिडियानी और देखें यह पी लिखा हुआ और बोक्स पे सरीफ उतल डह स्टेरेंट एंड सेस्टेशन रोड पिलना और यह क्या लिखा हुआ है यह नहीं पता जाए और साथ ही टीश पेर दीया ग का पीस दिया गया it can k voluntary two कि लगते वायल की लगते और सालफ अप壓 खावा अलगता है करते हैं देखते हैं कैसा है चले बंगला देश में इसी को प्रयानी कहते हैं तो हमें क्या खथराँ आध है कि यह कोई ड्रेया किया पर अब एचल बंगला देश में रहें अच्छा खासा बड़ाद रिया है यह पद्बा रीवर तो नहीं है जिसे जमना नदी कहते है इडिया में हो रहे बंगला देश में पद्बा रियानी प्राइब करते है भारत जितना तो मज़ेदार नहीं होगा अगर मैं प्रेश्ट की बात करो ना तो चिकन जो है ना ताफी सॉप्ट है और ज्याजा स्पाइसी भी नहीं है उत्रम सिवकों का चिकन बड़ियानी है सही लग रहा है एक चीज है अगर आप स्ट्रेट में जड़नी कीजेगा तो आपको वेज का उपसन नहीं मिलेगा सिर् का बोतल लेकर यह आपको चिकन बड़ियानी के साथ फ्री मिलता है वैसे अगर आप लीजिए का नॉर्मल यह 15 रुपीस का पड़ेगा पंदब 15 ठागागा यह रहा पानी आइसलेंड लिखा हुआ है और वैसे हम लोगों ने रेल नीर ले लिया था पालकाता रेलवे स्ट लेगा तो आपको मैं दिखाऊंगा वैसे अब जब मैं खाना खा रहा था तो उस पक्त एक फॉर्म दिया गया है मैं आपको दिखाता हूं फॉर्म कि दरगे हमां दर्शना रिलवे स्टेशन के बाद बागनादेस रेलवे के स्टाप आते हैं वह भी आपका टीकर चेक करत अच्छर एक्सपायरी वीजा नंबर टाइप आप आप वीजा एडरस इं बांगलादेश में जाएंगे तो कहां रुकेंगे उसका एडरस नहाली किना है मुवाइल नंबर इं बांगलादेश वो तो भाई है यही नहीं जो भी है इसे फिल करते हैं फिल करके यहले मुझे मेरे स्वाल का जवाब मिल गया कि इती असानी से कैसे मंगलादेश में दाखिल हो गए अच्छी खासी महलूमात दरकार हैं उन्हें अपने बतन में लाने के लिए अगर आप लोग मेंतरी एक्सपरेस में ट्रैवल कीजिएगा तो फिर ट्रैवल करने के लिए क्या दोकुमेंट्स लगेगा तो सबसे पहले तो इसके लिए चाहिए आपको पास्पोर्ट बूसरी नमबर पे वीजा और तीसरा वेक्सिनेशन सार्टिफिकेट आपको होना चाहिए आपके पास होना चाहिए तो देकि अगर आप इंटेसनल ट्रेइन जानी किया तो सबा पास्पूर्ट और विजा का जरूद परेगा तो देखे वीजा जो आप है आप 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 किया था पॉलकता में 60 लेक सेक्टर फाइम में पंगलादेस वीजा ओफिस है वहां पे हम गये थे आज से लगबग एक महीना पहले और व उसमें फोटो वेगारा भी वो खुदी करके देते हैं और साथी फोटो वेगारा भी वो खुदी कर देते हैं और साथी फोटो वेगारा वो खुदी कर देते हैं और साथी फोटो वेगारा वो खुदी करके देते हैं और वीजा जो है वो आपको लगबग 25 देज में आपक तो इसके बाद आप ड्रेन का टिकट लीजी और ड्रेन का टिकट जो है मैंतरी एक्स पेस का आपको बिल जाएगा आपको मिल जाएगा पॉलकता रेलबे इस्टिशन पे बी कहते हैं वहां पर काउंटर बना हुआ है फर्स्ट बोर पे तो वहां आप जाहिएगा तो वहां आ इसके आपको अलग से बीक करना परेगा आएगा तो अब कुछ जाओट हो आप दीचे लीक है इस्टाग्राप आपके मैसेज कर सकते हूं नहीं को कमेंट भी आप कर सकते हों अच्छे खासे प्रोटो कोले मंगला देश जाने के लिए भारतियों को काफी कुछ फराम करना पड़ता है निपाल का देखा था वह तो कोई भी पूछ गीच नहीं थी पर को का रिष्टा भी बहुत अच्छा है ना निपाल और भारत का मंगला देश में अला थोड़े से मुक्तलिफ है क्योंकि आज जिस मंगला देश में चारे हैं कभी यह पाकिस्तान था और हाँ अ लगबग 24,000 मुझे मिला 24,000 टाका मिला यह पैसा हमने एक्षेंज करवा लिया था इंडिया में किया है कि मांगला देश में तो रुपया चलेगा तो भाई पहले ही चेंज करवा लिए और एक बात का ध्यान लिखेगा अगर आप कैस लगबग 40,000 से उपर ले जाते हैं उ इसका भी ले सकते हों वी सजार के 24,000 टाका मिले इतना फरक भी नहीं है पाकिस्तान के निस्पर तो अब काफी फरक है पाकिस्तान में तो एक एक भारती रुपया तीन पाकिस्तानी रुपयों के बराबर हो गया है हम लोग ने जो लंच किया था उसका बिल आ चुका है तो चले मैं आपको दिखाता हूं बिल भाई यह रहा अपना लंच का बिल 170 का चिकेन पिरियानी लिखा हुआ है 170 टाका और यह जो बिल लिखा हुआ है मुझे नहीं पता कि मुझे पंगला आता ही नहीं है और यह जो चिकेन पिरियानी मिला था उसमें हाफ लिटर पानी का बोतल इंक्रोड था अब हम लोग आ चुक है मैंत्री एक्सप्रेश के वाश्रूम में और देखिए वाश्रूम में आती ही सामने में आपको दिखने को मिलेगा मीरर उपर यह लाइट चल ला आ है और यहा अधर लिक्विट भी है वाई सही है और नीचे इस तरह का मग दिया गया यह और ट्वालेट पेपर गेट के इस साइड देखिए यह गेट है यह वोल्डर पर इधर लगाया गया है और साथ ही टॉविल ओल्डर आपको इधर देखने को मिल जाया गा वासुन की कंडिशन क ठीक ठाक है तो फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं ठाका केंटोनमेंट रेलेवे स्टेशन और ट्रेन जो है हम लोग यहां पहुंच आई लगबग 20 मिनट विपोर यहां पी स्वेइन का पहुंचने का टाइम साथ चार बज़ के 10 मिट हम लोग पहुंचे हैं तीन बज लाइन लगा हुआ है कि यहां पर फिर लगेज वगगएरा चिक होगा पतानी कस्ट्म वगएरा वही हो इमिग्रीशन हो जो भी हो देखते हैं और लगबग है जाने का आप क्या काम करते हो तो हमने बोला कि I am content creator content create करने के लिए हम लोग जा रहा है तो चलिए आज की जर्णी को रखते हैं यहीं मिलते अंगले जर्णी में दूसरा इंट्रेंसलर ट्रीन जर्णी पूड़ा हुआ पहला था नेपाल गया ते दूसरा भी धाका है और बैक तुबैक अभी मागला देश की कुछ ट्रेन होगा content आपको देखने को मिलेगा मिलते हैं अंगले जर्णी में तब तप ना ख्याल लखे अपनी परिवार का ख्याल लखे हस्तर है मुस्परातर है और तार इसी तरफ में बागे साथ जर्णी करते रहे सूसून दि इतनी पूच कीच नहीं थी और जो रिष्टा बताया जाता है निपाल और इंडिया का रोटी बेटी का वो सच में वहां पर देखने को मिर रहा था और फरक नहीं लग रहा था कि यह नपाल के शहरी हैं यहां भारत के शहरी हैं और आज देखा है कलकता से ढाका तक का सफर जो वेस्ट बंगाल से बंगला देश तक है जो कभी इस्ट बंगाल होता था और यह रिजन सारा एगी है साथीन सो सब्सक्राइब का फासला बता रहे थे नो घंटे की मुसाफ़त बता रहे थे और जब भारत से बंगला देश में दाखिल हुआ जा रहा था तो फिर सवाल नामापुर करने को दिया जाता है तो सारी तसलीव जाती है और पता लगता है कि भारा से बंगला देश जाना कनूनी तकाजों के इस साब से अच्छा खासा मुश्किल काम है वीडियो अनर बता रहे थे कि उन्होंने वीजा असिल किया जिसके लिए उन्हें 25 दिन इंत सब्सक्राइब तो यह सारे सरकारी मामला देखे ऐसा लगरा था कि भारत से निपाल जाना तो बहुत असाना लेकिन भारत से बंगला देश जाना उसकी निजबत अच्छा खासा मुश्किल है तूर दूसरी तरफ ट्रें की बात की जाये तो वह बहुत ज्यादा लंगजिर Hindu Muslim majority के नाम पर बांट दिया गया फिर 1947 में ये इस्ट पाकिस्तान बना और 1971 में ये बंगलादेश बन गया और आज तक दुनिया में इसी नाम के साथ मुझूद है तो सफर बहुत ही अच्छा था और इंडिया से बंगलादेश जाना भी एक बेहतरीन एसास था लेकिन चेकिं